indian navy में अभी दस नए शिप बेस्ड यू ए वी को शामिल करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से अप्रूवल दे दिया गया है। चाइनीज आर्मी की एग्रेशन को मैच करने के लिए indian army की तरफ से पांगोंग लेक में इस्तेमाल करने लायक हाई परफॉर्मेंस बोट्स को खरीदने का फैसला किया गया है। china की तरफ से अभी पहली बार अपनी जेड ट्वेंटी हेलीकॉप्टर के साथ के डी टेन मिसाइल को डिस्प्ले किया गया है, जो कि भारत के टैंक्स और आर्मर्ड यूनिट्स के खिलाफ एक बहुत बड़ा चैलेंज बनने वाला है। और pakistan की तरफ से अभी indian army की सीक्रेट्स को जानने के लिए किस तरीके की साजिश किया जा रहा है, ऐसे ही कुछ और खबरों के बारे में हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence अपडेट्स के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट indian navy की तरफ से है। ए एन आई की रिपोर्ट के मुताबिक भारत की तरफ से अभी अर्जेंट बेसिस पर दस शिप बेस्ड ड्रोन्स को खरीदने का फैसला किया गया है और इसके लिए हाल ही में गवर्नमेंट की तरफ से अप्रूवल दिया गया है। defence मिनिस्ट्री के पास अभी ऐसे दस शिप बेस्ड ड्रोन्स को एक्वायर करने के लिए एक प्रपोजल को फर्स्ट ट्रैक मोड में पास करने के लिए फॉरवर्ड किया गया था, जिसकी कीमत लगभग तेरह सौ करोड़ के आसपास होने वाली है। इसके अंदर नेवी की तरफ से एक बिड को ओपन किया जाएगा, जो कि नेचर में बाय ग्लोबल कैटेगरी की होने वाली है, यानी कि सभी फॉरेन कंपनी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और इसके अंदर खरीदे जाने वाले ड्रोन्स को नेवी की तरफ से अपने बड़े वॉरशिप जैसे कि एयरक्राफ्ट कैरियर, डिस्ट्रॉयर या फिर फ्रिगेट में ऑपरेट किया जा सकता है, जो कि आगे चल के हमें सर्वेलेंस में मदद करने वाली है। इसके अलावा नेवी की तरफ से भी यूनाइटेड स्टेट्स से sea guardian ड्रोन्स को भी खरीदने के लिए बातचीत किया जा रहा है, जिनको नेवी की तरफ से मडागास्कर से लेकर मलाका स्ट्रेट तक ऑपरेट किया जाएगा। साथ ही हाल ही में हुई मीटिंग में defence मिनिस्ट्री की तरफ से हमारे एग्जिस्टिंग ड्रोन्स को अपग्रेड करने के लिए भी प्रपोजल को लेकर विचार किया जा रहा था। और अभी नवंबर के महीने में यूनाइटेड स्टेट्स से जो दो एम क्यू नाइन ड्रोन्स को लीज पर लिया गया था, इनको अभी I N S Rajali वे से ऑपरेट किया जा रहा है। और जब इनको इंडियन ओशन रीजन में ऑपरेट किया गया तो इनकी एवरेज एंड्योरेंस लगभग तीस घंटे तक पाया गया है। अगला अपडेट indian army की तरफ से है। पी टी आई के रिपोर्ट के मुताबिक आर्मी की तरफ से अभी बारह हाई परफॉर्मेंस पेट्रोल बोट को खरीदने के लिए एक प्रपोजल को पास किया जा रहा है, जिसको मेनली बड़े वाटर बॉडीज में सर्वेलेंस के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, जिसको लद्दाख की पांगोंग लेक में भी तैनात किया जाएगा। इसके लिए अभी गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट को गुरुवार को साइन किया गया था। इसके अंदर बनाए जाने वाले बोट्स को आर्मी अभी सिर्फ पांगोंग लेक नहीं बल्कि और भी कई एरिया में ऑपरेट करने वाली है। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड की तरफ से अभी इसकी कंस्ट्रक्शन को भी शुरू कर दिया जाएगा और ऐसी पहली बोट को आर्मी को मई दो हज़ार इक्कीस तक डिलीवर करना शुरू किया जाएगा। इन बोट्स को खरीदने का जो सबसे बड़ा कारण था वो ये था कि जैसे indian army की तरफ से लैंड में पीपल लिबरेशन आर्मी को ब्लॉक करके रखा गया है और उनको आगे आने नहीं दिया जा रहा है, वो लोग अभी पानी में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहे हैं और वो पहले से इसके लिए तैयारी करके आए थे, जिस वजह से उनके बोट्स को दूसरे बोट्स को धक्के मारने के लिए और धक्का मार के डैमेज करने के लिए डिजाइन किया गया है।
अब जैसे कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में फायरआर्म का इस्तेमाल करना मना है, लेकिन हाथापाई किया जा सकता है, ठीक वैसे ही china की तरफ से अभी पैंगोंग लेक के अंदर सर्वेलेंस करने वाले indian बोट्स के साथ भी किया जा रहा है। मतलब वो सीधा आके उनके बोट से हमारे बोट्स को धक्का मारते हैं। अब ऐसे में हमारे जो पहले वाले बोट थे वो सीधे धक्का मुक्की करने के लिए डिजाइन नहीं किए गए थे और इसी वजह से इनको डैमेज हो रहा था। अब जैसे ये वारदात सामने आया था तो उसके तुरंत बाद ही इमरजेंसी में ऐसे कुछ बोट्स को पैंगोंग लेक में भेजा गया था और अभी फॉर्मली indian army की तरफ से गोवा शिपयार्ड लिमिटेड को बारह बोट्स को सप्लाई करने के लिए ऑर्डर को दिया गया है। अगला अपडेट भारत और china की तरफ से। आप सब जानते हैं कि अभी लद्दाख में सिचुएशन पहले जैसा बना हुआ है। ऐसे में चाइनीज मीडिया की तरफ से एक तरीके से हिंट दिया गया है कि china अभी अपनी जेड ट्वेंटी हेलीकॉप्टर्स को के डी टेन मिसाइल के साथ डिप्लॉय कर चुकी है। अब अगर china की जेड ट्वेंटी हेलीकॉप्टर की बात करें तो इसे china की हार्बिन एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री की तरफ से डेवलप किया गया है, लेकिन ये दिखने में बिल्कुल यूनाइटेड स्टेट की ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर या यू एच सिक्सटी हेलीकॉप्टर जैसा दिखता है। इसको china की तरफ से सबसे पहले दो हज़ार तेरह में टेस्ट किया गया था, यानी कि इसके टेस्ट फ्लाइट को कंडक्ट किया गया था। हेलीकॉप्टर लगभग दस टन के आसपास लोड को उठा सकता है और ये तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई में उड़ान भर सकता है। अब ओवरऑल देखा जाए तो ये यूनाइटेड स्टेट की ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर जैसा दिखता है, लेकिन कुछ कुछ जगहों में इसमें छोटे मोटे चेंजेस किए गए हैं, जैसे कि इसका कॉकपिट सेक्शन ब्लैक हॉक से एकदम से अलग है और इसका रोटर सेक्शन भी ब्लैक हॉक से थोड़ा अलग है, क्योंकि ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर में चार रोटर ब्लेड का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि जेड ट्वेंटी में पांच ब्लेड का इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी ये भी बताया गया कि china की तरफ से इसमें सैटेलाइट कम्युनिकेशन सिस्टम को ऐड किया गया है। रिसेंटली china की वेबसाइट वेबिया में जेड ट्वेंटी हेलीकॉप्टर के कुछ इमेजेस को पब्लिश किया गया था, जिसमें इन हेलीकॉप्टर को china की K D ten next generation anti tank guided missile के साथ देखा गया था और उस इमेजेस में ये आठ मिसाइल को कैरी कर रहा था, यानी कि इसकी दोनों तरफ से जो सब विंग्स है उसमें चार चार के डी टेन मिसाइल को लोड किया गया था। अब के डी टेन मिसाइल को china की तरफ से यूनाइटेड स्टेट की हेलफायर मिसाइल की बराबरी का मिसाइल कहा जाता है, जो कि एक semi active laser guided missile है और ये चार किलोमीटर तक मार्क कर सकता है। लेकिन के डी टेन मिसाइल की बात करें तो ये हेलफायर मिसाइल के मुकाबले थोड़ा बड़ा और बल्कि मिसाइल है, जिस वजह से इसका वजन भी थोड़ा ज्यादा है। अभी ये भी बताया जा रहा है कि china की तरफ से अभी एक मिलीमीटर वेव रडार को भी डेवलप किया जा रहा है, जिसको टेस्टिंग भी किया जा रहा है और इसको अभी के डी टेन मिसाइल के साथ कपल करने की कोशिश किया जा रहा है। इनको अभी china की जेड नाइनटीन हेलीकॉप्टर में टेस्टिंग करता हुआ देखा गया था और फिलहाल अभी भारत और china के बीच लद्दाख में जैसा माहौल चल रहा है, ऐसे में हो सकता है china ये सब भारत को दिखाकर डराने की कोशिश कर रहा है कि अगर भारत लद्दाख में हेवी टैंक्स को और आर्मी यूनिट्स को तैनात कर सकता है तो उनके पास भी heavy anti tank guided missile मौजूद है। हालांकि जो इमेजेस अभी सामने आए थे ये रियल मिसाइल थी या उनकी डमी मिसाइल थी, ये कंफर्म नहीं हुआ है, क्योंकि कुछ दिन पहले जब रिपोर्ट आया था उसमें ये बताया गया था कि china की तरफ से भी के डी टेन मिसाइल को डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा था, तो इतनी जल्दी एक मिसाइल को ऑपरेशनल करने को लेकर थोड़ा सवाल किया जा रहा है। लेकिन फिर भी अगर ये मिसाइल china की पीपल लिबरेशन आर्मी में ऑपरेशनल हो जाते हैं तो ये china के मुताबिक भारत की हेलफायर मिसाइल को काउंटर कर सकते हैं।
अगला अपडेट pakistan की तरफ से है। आप सबको पता होगा कि pakistan भारत के साथ आमने सामने की लड़ाई नहीं लड़ सकता है, जिस वजह से वो हमेशा से ही भारत के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर को करते आ रहे हैं, जिसमें सीधे आमने सामने की लड़ाई लड़ने के बदले pakistan अपनी सुअरों की मदद से सब करने की कोशिश करता है, क्योंकि कन्वेंशनल वॉर में इनको जीतना नहीं, ये बात अच्छी तरीके से इन लोगों को पता है। इसीलिए pakistan में सुअर प्रोडक्शन फैक्ट्री काफ़ी जोरों शोरों से बनाए जा रहे हैं और उनके यहाँ इतने सारे सुअर प्रोडक्शन फैक्ट्री मौजूद है जितने हमारे यहाँ चिकन फार्म या चिकन काउंटर भी मौजूद नहीं होते हैं। अभी pakistan की एक और चालाकी हमारे इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट की तरफ से पकड़ा गया था, जिसमें ये पता लगा कि pakistan की तरफ से भी indian army की सीक्रेट इन्फॉर्मेशन जैसे कि डिप्लॉयमेंट प्लान या एक्शन प्लान को जानने के लिए indian सोल्जर्स को कॉल किया जा रहा है और कॉल में pakistan की जासूसों की तरफ से खुद को indian army के सीनियर ऑफिसर बताया जाता है। और हाल ही में ऐसा एक कॉल indian army के कंट्रोल रूम में किया गया था, जिसमें pakistan की स्पाई की तरफ से खुद को सेम डिवीजन का एक हायर ऑफिसर बताया गया था और वो indian army की डिप्लॉयमेंट, हायर ऑफिसर की मूवमेंट, वी वी I P movement और ऐसे करके और भी कई सारे सेंसिटिव जानकारी हासिल करने की कोशिश कर रहे थे। अब जैसे ही हमारे इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट को इसके बारे में खबर मिला तो उसके बाद सभी आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्सेस की कंट्रोल रूम को ये बात बता दिया गया था कि अगर ऐसी कोई भी कॉल आपके सामने आता है और कोई भी सेंसिटिव जानकारी के बारे में सवाल किया जाता तो कोई भी जानकारी ना देने के लिए कहा गया था। और साथ ही pakistan की I S I की तरफ से अभी फेक I D बनाकर indian ऑफिसर को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजा जा रहा है और उनको सोशल मीडिया में कॉन्टेक्ट करने की कोशिश की जाती है और ऐसे करके कई सारे हनी ट्रैप वाले केस हम देख चुके हैं, जिस वजह से अभी सभी को केयरफुल रहने के लिए कहा गया है। अगला अपडेट भारत, china और pakistan को लेके है। जम्मू एंड कश्मीर की पुलिस की तरफ से अभी मीडिया से बात करते हुए कहा गया है कि हाल ही में ही कुछ आतंकवादियों के ऊपर या सुअरों के ऊपर कार्रवाई करते दौरान अभी उनको बारामूला डिस्ट्रिक्ट से कुछ अजीब तरह के ग्रेनेड मिले हैं और ये सभी ग्रेनेड उन सुअरों के पास से बरामद किया गया है। ये ग्रेनेड दिखने में काफी अलग है और ये चाइनीज ओरिजिन से है। अभी जो सुअर पकड़े गए थे ये काफी वांटेड सुअर थे और मैं जानबूझकर इनका नाम नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये कोई हीरो नहीं थे जिनका नाम आपको याद रखना जरूरी है और ये यू पी एस सी में भी नहीं आने वाला है, तो फोकट में इनको पब्लिसिटी नहीं देना है। लेकिन अगर आप इनसे रिकवर किए गए ग्रेनेड्स को देखेंगे तो ये आपको एकदम से यूनिक जरूर दिखेंगे, क्योंकि वुडन फिनिश के साथ टिपिकल कुंफू मूवीज में जैसे ओल्ड चाइनीज इक्विपमेंट दिखाया जाता है, इनका विजुअल अपीयरेंस कुछ वैसा ही है। लेकिन अगर नॉर्मल चाइनीज ग्रेनेड्स की बात करें तो वो कुछ ऐसा दिखता है और इनको वाइडली चाइनीज मिलिट्री में इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ तक कि, कि pakistan की तरफ से जिन सुअरों को भेजा जाता है उनके पास भी नॉर्मली इसी टाइप के ग्रेनेड मौजूद होते हैं, लेकिन ये पहली बार है जब ऐसे वुडन फिनिश वाले ग्रेनेड यहाँ पे बरामद किए गए हैं। अगला अपडेट indian army की डॉग स्क्वाड को लेके। ए एन आई की रिपोर्ट के मुताबिक बी एस एफ की तरफ से अभी भारत के देसी ब्रीड के कुत्तों को ट्रेन करने का फैसला किया गया है और बी एस एफ अपने रेगुलर पेट्रोल में इनको अपने साथ लेना चाहती है। अभी एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर बी एस एफ की शिलोंग डिवीजन की तरफ से दो लोकल ब्रीड के कुत्तों को सिलेक्ट किया गया है जिनको अभी रेगुलर ट्रेनिंग दिया जाएगा। इनमें से एक मुदुल ब्रीड है और दूसरा राजपलायम ब्रीड है।
बी एस एफ मेघालय की तरफ से बताया गया कि ट्रायल बेसिस पर इनको ट्रेन किया जा रहा है और अभी ये नहीं कहा जा सकता कि इनकी ट्रेनिंग के बाद ये किस तरीके से रिस्पॉन्ड करने वाले हैं, लेकिन एक बार इनका ट्रेनिंग पूरा हो जाए जो कि लगभग एक साल तक चलने वाली है, तो इसके बाद इनको बॉर्डर एरिया में पेट्रोलिंग करते दौरान बी एस एफ के जवान अपने साथ लेने वाले हैं। और अगर ये सही तरीके से रिस्पॉन्ड करते हैं और हमारे उम्मीदों पर खरे उतरते हैं तो आगे चल के indian ब्रीड्स को प्रोफेशनली ट्रेनिंग दी जाएगी और इनको रेगुलर बेसिस पर indian army में शामिल किया जाएगा। अब अगर ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल रहा तो इसकी सबसे बड़ी एडवांटेजेस ये होने वाली है कि हमें फॉरेन ब्रीड के ऊपर इतना डिपेंडेंट रहना नहीं पड़ेगा, क्योंकि भले ये अच्छे रिजल्ट देते हैं लेकिन हमारे क्लाइमेट में कभी कभार इनको दिक्कत होती है और इनको हेल्थ रिलेटेड इशू का सामना करना पड़ता है। जबकि हमारे देसी कुत्तों की बात करें तो ये हर मामले में फिट होता है और indian क्लाइमेट के हिसाब से अलग अलग लोकेशन में इनका जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है वो भी थोड़ा अलग होता है। इसी वजह से indian army की तरफ से भी लद्दाख में ऑपरेट करने के लिए तिब्बतियन मस्तिफ और लद्दाख की एक लोकल ब्रीड के कुत्तों को ट्रेन करने का फैसला किया गया है। अगला अपडेट यूनाइटेड स्टेट, china और भारत को लेके। आप सभी को याद होगा कुछ हफ्ते पहले यूनाइटेड स्टेट की कांग्रेस की तरफ से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में china की तरफ से भारत के ऊपर किए जा रहे मिलिट्री एग्रेशन को कंडेम किया गया था और इसको रोकने के लिए कहा गया था। अब इसको यूनाइटेड स्टेट की तरफ से नेशनल defence ऑथराइजेशन एक्ट दो हज़ार इक्कीस के तौर पर पेश किया गया था, लेकिन अभी इसे यूनाइटेड स्टेट की कांग्रेस की तरफ से एक लॉ में कन्वर्ट कर दिया गया है और एक बार फिर से china को बॉर्डर में तनाव को रिड्यूस करने के लिए कहा गया है। इसे यूनाइटेड स्टेट के सीनेट में पंद्रह दिसंबर को पेश किया गया था और इसमें कृष्णमूर्ति रेजोल्यूशन के अंदर china के खिलाफ भारत का समर्थन करने का प्रस्ताव दिया गया था। इसमें china को वार्निंग देने के साथ साथ भारत को और यूनाइटेड स्टेट के सभी अलाइड देशों को चाइनीज एग्रेशन के खिलाफ सपोर्ट करने की बात भी की गई थी और इसे न्यू ईयर के अवसर पर यूनाइटेड स्टेट की तरफ से भी मंजूरी दिया गया है। यूनाइटेड स्टेट के मुताबिक china की तरफ से अभी लद्दाख से लेकर साउथ china सी में सभी जगह पर अग्रेशन दिखाया जा रहा है और स्पेशली अगर लद्दाख की बात करें तो अभी भारत के साथ china के जो भी इशू हैं उन सभी को वो शांतिपूर्ण रूप से china को एग्जिस्टिंग बायलैटरल मैकेनिज्म का इस्तेमाल करके सॉल्व करने के लिए कहा गया है। इसके अलावा चाइनीज एग्रेशन की वजह से भारत को छोड़ के Bhutan, Vietnam, Malaysia, Philippines, Brunei और ताइवान जैसे देशों को सफर करना पड़ रहा है और ये इंटरनेशनल पीस को बरकरार रखने में एक बहुत बड़ी बाधा बनती जा रही है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।